गणेश शतूरती के मौके पर पूरे बॉलिवुट से एक से बढ़ कर एक खुशनुमा तस्वीरे सामने आ रही है तमाम बॉलिवुट के सेलेप्स ने अपने घर पर गणपती बपा को विराजित किया है इसे बीच टीवी आक्टरस चारुवसो पर आजीफ सेन के घर से भी कुछ ऐसी तस्वीरे सामने आई है जिसे देखकर उन दोनों के फांस की खुश्या दोगनी हो गई है टीवी आक्टरस चारुवसो पर आजीफ सेन ने मिलकर गणे शतूरती के मौके पर एक साथ गणपती जी की पूजा अर्चनकी है जिसे देखकर इसाफ कहा जा सकता है कि गणपती जी ने दोनों की दूरियों को आखिरकार मिटा दिया है मांग में गहरा लाल सिंदूर, बालों में घजरा और हाथों में ला लाल चूणिया सोलश श्रिंगार करके चारु असोपा ने अपने ससुराल में किया मंगल मूर्ती का स्वागर पती राजीव संग भी चारु ने डाली हापी फामिली वाली पिक्चर्स तलाक के खबरों के बीच चारु और आजीव को यूँ हसते मुस्कुराते देख फांस का भी दिल हो गया खुश बपा के आने से ही मिट गई चारु राजीव की गलत फहमिया, दूर हुई दूरिया सुश्मिता सेन के भाई राजीव सेन और उनकी पत्नी टीवी आक्ट्रस चारु यूँ सोपक ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर जबरदास्त वाइरल हो रही है हो भी क्यों न भाई आखिर वज़ा भी तो खुश्यों वाली है अब इन तस्वीरों को देख कर भला कौन कहेगा कि ये वही चारु और आजीव है चो कल तक एक दूसरे पर कीचर उचाल रहे थे, तलाक लेने की बाते कर रहे थे और अपने फामिली ड्रामा का खुद ही पबलीकली तमाशा भी बना रहे थे इन तस्वीरों को देख कर तो यही लग रहा है कि मंगल मूर्थी के आने से ही चारु और आजीव की शादी शुदा जिंदिगी में एक बार फिर से सब कुछ मंगल मंगल हो गया है दरसल बीते दिन गणेश अतूर्थी के मौके पर चारु असोपा ने अपने घर में गड़पती को विराजित किया बेटी जुयाना की पहली गणेश अतूर्थी के मौके पर चारु अपने घर में बाल गणेश की मूर्ती लेकर आई इस सेलिब्रेशन की कुछ तस्वीरे राजीव और चारू ने दोनों ने ही इंस्टेग्राम पर डाली है जिसमें दोनों योग खुश दिख रहे हैं जैसे इनके बीच कभी कुछ बिगडा ही नहीं था चारू और राजीव दोनों ही टेडिशनल आउटफिट्स में है चारू ने लाल बोर्डर वाली वाइट साड़ी पहनी है तो वही राजीव गोल्डन कलर के सिल्क कुड़ते पजामे में है दोनों बपा की मूर्ती के सामने पोस दे रहे हैं एक तस्वीर में दोनों ही अपनी बेटी जियाना की गालों पर किस करें है तो वहीं एक तस्वीर में चारू की सासु मा भी अपने बेटे बहु के साथ दिख रही है क्याना पड़ेगा कि चारू और आजीव इन तस्वीरों में perfect family goals दे रहे हैं तो fans भी इनके तस्वीरों पर जम कर प्याल उटा रहे हैं और इनसे कभी जुदा ना होने की गुजारिश कर रहे हैं हलाकि इन तस्वीरों को देख सोशन मीडिया पर कुछ लोगों का गुस्सा भी खूप फुटा है किसीने इनके जगड़े और तलाग के खबरों को publicity stunt पताया है तो किसीने नौट तंग की यहां तक कि कुछ लोगों ने तो इसे बिग बॉस में जाने के लिए create किया गया fake drama भी बता दिया है अलाकि यह पहली बार नहीं है जब चारू को इस तरह ट्रोल होना पड़ा हो कुछी दिन पहले चारू मांग में संदूर लगाने की वज़ा से भी लोगों के निशाने पर आ गई थी इस पर उन्होंने अपनी सफाई देते हुए कहा था कि अभी वो officially अपने पति से अलग नहीं हुई है इसलिए उन्हें संदूर लगाने का हग है खेर अब इनके बीच सच में गलत फैमिया हुई हो या फिर ये दोनों ना टक करें हो लेकिन इन दोनों की खुशाल तस्वीर देख फांस पेहत खुश है विरे रिपोर्ट इट्वनिफोर